हेलो बच्चो असलाम अलेकूम कैसे हो आप लोग उमीद है कि सब अच्छे से होंगे और अच्छे से पढ़ भी रहे होंगे तो बच्चो जैसे कि हम सब को पता है क्लास सेकंड के हम चप्टर नमबर 9 सेफटी रूल्स पढ़ रहे हैं तो इससे पहले वीडियो में हमने देखा था पैज नमबर 72 पे जो सेफटी एट होम हमें गर पे कौन से सेफटी रूल्स को फोलो करना चाहिए गर पे सेफ रहने के लिए वो सब हमने पहले वीडियो में पढ़ा था आज हम पढ़ेंगे safety on the road road पे जो accident होते हैं उन सबसे बचने के लिए वहाँ पे safe रहने के लिए हम कौन कौन से safety rules को follow करेंगे वो आज हम पढ़ेंगे ठीक है बच्चो तो सबसे पहले क्या लिखा है ignore play on the road हमें road पे खेलना नहीं चाहिए road पे नहीं खेलना चाहिए अगर खेलना है तो playground पे ही जाके खेलना है road पे बिल्कुल नहीं खेलना है क्यूंकि वहाँ पे क्या होता है गाड़ियां चलते रहते हैं तो वहाँ पे accident होने की chances होता है तो उसके बाद है second always walk on the pavement हमेशा pavement पे चलना है means जो side से यहां road होते है और road के side में क्या होता है इनसान जो pedal चलते हैं उनके लिए footpath जिसे हम कहते हैं वहाँ से हमें चलना चाहिए road के हमें side से चलना चाहिए beach से नहीं चलना चाहिए उसके बाद है cross the road at the zebra crossing only अगर आप लोगो road cross करना है तो सिर्फ zebra crossing पे ही road cross करना है थोड़ा अगर आगे पीछे जाना पढ़े तो भी जा के क्या करना है zebra crossing पे ही road cross करना है अगर zebra crossing नहीं है पहले हमेशा आपने right side फिर left side फिर again right side अच्छे से देख के क्या करना है रोड को क्रोस करना है ऐसे ही रोड क्रोस नहीं करना है और अगर कहीं पे क्या करते हैं हमारी जो गाड़िया पाक करके रखते हैं रोड के साइड पे तो उस गाड़ी के पीछे से आप रोट क्रोस नहीं करना है क्योंकि जो यहाँ से गाड़ी आएगा उससे दीखेगा नहीं और वहाँ पे एक्सिल्डन होने की चांजिस होता है हमेशा clear road पे ही क्या करना है road cross करना है उसके पाथ है next cross the road only after looking first to the right then to the left and then again to the right पिलंगरे तो उसके क्या करना नहीं आए पहले अपने right side देखना है उसके बाद left side उसके बाद again right side dan subscribe पिल्ट करना है और जेबर、 क्रोसंग पर भी पहले दाए बाएद देखना है अच्छे से उसके बाद ही road क्रॉस करना है जेबरा क्रॉसिंग पर भी आगे आगे आप क्या करना है पहले दाइज तरफ देकोगे फिर बाइज तरफ फिर सिधाय तरफ एक बड़ देख के ही राट क्रोस करोगे ठीके बचो तो ये सब था हमारा सेफ्टी औन दा रोड रोड पर सेफ रहने के लिए हमें ये सब करना जरूरी है अपने आपको सेफ लखने के लिए ठीक है बच्चो तो आज हम यही तक देखेंगे इंशाला कल हम नेक्स्ट वीडियो में हम आगे जो है वो सब पढ़ेंगे आप लोग यहां तक अच्छे से फिर से एक बार रीट कर लेना और अगर कोई डॉड है त करते हैं उसमें भी हम डिसकस करेंगे ठीक है बच्चो अल्ला हाफीज